हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ब्लाउज़ का जो मेज़रमेंट है, आपको कितना लेना है वो बताऊँगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों को armhole कितना लेना है, गले का जो वेट होती है, शोल्डर कितना लेना है वो पता नहीं होता। मतलब पता तो है लेकिन फिर भी उनके कंधे गिरते हैं, ब्लाउज़ में फिटिंग से सही नहीं बैठता, ब्लाउज़ की जो स्लीव्स होती है उसमें झोल पड़ता है, बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम होते हैं। तो armhole कितना लेना है, गले का, गले की विड्थ कितनी लेनी है, शोल्डर कितना लेना है वो मैं आपको बताऊँगी। तो इसके ये अगर आपका armhole गलत हो जाता है, जो गले की विड्थ गलत हो जाती है तो पूरा ब्लाउज़ बिगड़ जाता है। मतलब बार बार कंधे गिरेंगे तो ब्लाउज़ में कंफर्टेबल बिल्कुल नहीं रहता। स्लीव्स में armhole गलत हो जाता है तो वो टाइट हो जाता है, ब्लाउज़ में जो झोल पड़ता है उससे जो कंफर्टेबल की फीलिंग होती है वो बिल्कुल ख़राब हो जाती है और कस्टमर्स को ऐसे ब्लाउज़ बिल्कुल पसंद नहीं आते। तो चलिए मैं आपको जो टेलर्स लोग यूज़ करते हैं ट्रिक, तो बहुत सारे टेलर्स जो ट्रिक यूज़ करते हैं मैं आपको आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम 28 साइज से स्टार्ट करेंगे। 28 टू 30 साइज़, उसके बाद 32, 34, 36 टू 38, 40 टू 42, उसके बाद 44, 46, यहाँ पर 48 और 50 साइज़। इससे आगे ज़्यादातर नहीं होता और होता भी है तो थोड़ा हमें एक्स्ट्रा मेज़रमेंट लेना पड़ता है। तो चलिए हम जो हमारी 28 और 30 चेस्ट की जो साइज़ होती है उसके लिए हमें गला, armhole, shoulder कितना लेना है मैं आपको बताती हूँ। तो हमें जो गले की विड्थ होती है 2 इंच लेना है। उसके बाद जो शोल्डर होता है वो हमें 3 इंच लेना है। मतलब जो टोटल शोल्डर होता है 5 इंच हमें लेना है। ये neck width है और ये शोल्डर है। और उसके बाद हमें armhole यहाँ पर लेना है। उस यहाँ इसके लिए हमें armhole साढ़े पाँच इंच लेना है। पाँच पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव, पाँच पॉइंट पाँच इंच हमें armhole लेना है। गले की width two inch, shoulder three inch लेना है। उसके बाद जो thirty two thirty four size का यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ कि गले की विड्थ, armhole, shoulder कहाँ पर है। तो ये देखिए, ये थर्टी टू साइज़ का है। इसकी विड्थ मैंने नाइन पॉइंट फाइव इंच रखी है। और ये देखिए यहाँ पर गले की मैंने आपको विड्थ बोली है वो टू पॉइंट फाइव है। ये शोल्डर है, ये थ्री इंच है और ये armhole है, ये सिक्स इंच पर है। और ये गला कस्टमर्स के चॉइस पे होता है, हमें कितना लंबा रखना है, कितना ब्रॉड रखना है। तो अगर आपको ब्रॉड गला चाहिए तो बहुत सारे लोग यहाँ पर गलती कर देते हैं। 2.5 के इंच के जगह यहाँ पर 3 इंच रखते हैं और इस तरह से ब्रॉड गला करते हैं तो बिल्कुल कंधे गिर जाते हैं। तो हमें यहाँ पर यहाँ इस तरह से ऐसे ब्रॉड करना है। यहाँ पर हमें शोल्डर नहीं बढ़ाना आ, मतलब जो गले की विड्थ है वो नहीं बढ़ानी, ब्रॉड यहाँ से करना है और यहाँ से हमें इस तरह से armhole को ड्रॉ करना है। बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि ये मैंने जो यहाँ पर दिखाया है इस तरह से ड्रॉ करते हैं, मतलब ये बहुत बड़ी जगह हो जाती है तो यहाँ पर इस तरह से झोल पड़ जाता है ब्लाउज़ में। तो इस तरह से ये बिल्कुल परफेक्ट इस तरह से लेना है हमें। इसका अंतर हमें एक इंच पर रखना है तो ये ब्लाउज़ बिल्कुल बराबर बैठता है। तो इस तरह से है। तो चलिए अब चार्ट देखते हैं। Thirty two thirty four size का है तो इसके लिए हमें जो गले की विड्थ होती है वो 2.5 इंच लेना है। शोल्डर हमें थ्री इंच ही रखना है। ज़्यादा शोल्डर रखेंगे तो ब्लाउज़ की जो साइड होती है वो स्लीव्स की तरफ जाता है और जो कंधे होते हैं गिर जाते हैं और स्लीव्स भी बिल्कुल परफेक्ट नहीं बैठती। तो इसके लिए हमें इतना ही मेज़रमेंट यूज़ करना है। armhole हम रखेंगे सिक्स इंच और उसके बाद जो थर्टी सिक्स और थर्टी एट चेस्ट है उसके इनके लिए हमें जो शोल्डर है फिर से हमें टू पॉइंट फाइव ही रखना है, उसमें हमें चेंज नहीं करना, क्योंकि जो हम 2.5 मेज़रमेंट लेते हैं बिल्कुल परफेक्ट आता है बहुत साइज़ के लिए और ये बिल्कुल ट्रिक बराबर होती है। इसमें अगर आप बदलाव करेंगे तो ब्लाउज़ बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं। मैं खुद ऐसी ही ट्रिक यूज़ करती हूँ। तो इसके लिए हमें शोल्डर यहाँ पर रखना है, फिर से हम थ्री इंच ही रखेंगे, इन्हें हमें बदल नहीं करना है। और जो armhole होता है हम इसे भी सिक्स इंच ही रखेंगे, ये बिल्कुल परफेक्ट होता है। नॉर्मल लोग जो टेलर होते हैं बहुत सारे यही ट्रिक यूज़ करते हैं, तो यही हमें यूज़ करना है। बिल्कुल भी मतलब ब्लाउज़ ख़राब नहीं होता, शोल्डर नहीं गिरते। और अब जो फोर्टी और फोर्टी टू साइज़ की है तो इसके लिए हमें गले गला जो है वो हमें फिर से 2.5 ही रखना है। अगर हम जो बड़ा करते हैं तो गला बहुत फैल जाता है। अगर आपको जो गला ब्रॉड रखना है तो जो हम यहाँ का जो गले की साइज़ होती है हमें यहाँ नीचे से हमें ब्रॉड करना होता है, यहाँ हमें कुछ चेंज नहीं करना। तो इस साइड से गला उतर जाता है, तो हमें यहाँ पर 2.5 ही रखना है। और जो शोल्डर है हमें थ्री थ्री पॉइंट फाइव हमें यहाँ पर रखेंगे, तो टोटल हो जाएगा ये सिक्स इंच हो जाएगा। और यहाँ पर armhole हम लेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच। उसके बाद इसे भी हम यही मेज़रमेंट यूज़ करेंगे, 2.5 गला, 3.5 शोल्डर और जो 6.5 armhole ही रखेंगे।
और उसके बाद ये बिग साइज़ होती है तो यहाँ पर हम गला रखेंगे तीन इंच, शोल्डर हम रखेंगे तीन पॉइंट फाइव इंच और जो armhole होता है वो हमें सिक्स पॉइंट फाइव ही रखना है। और जो बंद गले की जो जो बंद गले होते हैं उसे हमें यह ये मेज़रमेंट चेंज करना पड़ता है। मेज़रमेंट किसका भी हो मतलब जो बोट नेक होता है, बंद गला जो होता है, पीठ में जो ऐसे बंद टाइप से होते हैं तो यहाँ पर हमें armhole हमें सेवन इंच लेना पड़ता है बोट नेक के लिए। इस तरह से वो बदल जाता है मेज़रमेंट, armhole पूरा चेंज होता है, शोल्डर भी पूरा चेंज होता है। तो ये सिर्फ हम जो बैक साइड के गले बनाते हैं, जो हम नॉर्मल ब्लाउज बनाते हैं, तो इसके लिए मेज़रमेंट परफेक्ट होता है। आप बस यही मेज़रमेंट यूज़ कर सकते हो, ब्लाउज़ बिल्कुल परफेक्ट आता है।
तो ये मेज़रमेंट आप देख सकते हो, इस तरह से हमें मेज़रमेंट लेना है। और हमें इसमें क्या होता है, हमें खुद का भी थोड़ा दिमाग चलाना पड़ता है। ये टोटल मेज़रमेंट बराबर ही होता है, लेकिन आ, हर किसी की बॉडी एक जैसी नहीं होती, हर बॉडी टाइप अलग अलग होती है। तो हमें मेज़रमेंट में हमें दिमाग से यूज़ करना पड़ता है। अगर यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव armhole हमें लगेगा कि ये बॉडी के टाइप सही नहीं होगा तो हम थोड़ा सा उसमें ऐड कर लेंगे, सेवन इंच कर लेंगे। तो लेकिन नॉर्मल तो यही लेना होता है, लेकिन जो जब हमें दिमाग हमें बॉडी टाइप से देखना पड़ता है कि इनकी बॉडी किस टाइप से है, कहाँ पर हमें चेंज करना है, गला कितना रखना है, वो थोड़ा हमें उसमें ध्यान देना पड़ता है। अगर आप इस तरह से ध्यान दोगे, जैसी बॉडी टाइप हो उस तरह से कहाँ पर हमें चेंज करना है ये आपके ध्यान में आ जाएगा, तो आपका ब्लाउज़ बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें। Thank you.